नमस्कार, आप देख रहे हैं STATE TIMES और मैं हूं ख्वाहिश पटियाड़। इस समय मैं बीजेपी कार्यालय में हूं जम्मू के, और मेरे साथ बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Ravinder Raina साहब हैं। रैना साहब, एक ऑडियो वायरल हो रहा है और उसमें अ, कुछ चर्चा चल रही है आपकी, और आप कह रहे हैं कि आपने कुछ इलाका जो है वो जोड़ दिया है कुछ दूसरे इलाके में, और वो अभी उसको अ, काफ़ी ज़्यादा लोग उसको देख भी रहे हैं और उस पर प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं और उसको लिंक कर रहे हैं डीलिमिटेशन कमेटी के फाइनल ड्राफ्ट के साथ कि आपके ही कहने पर बड़ा कुछ फेरबदल हुआ है। सबसे पहले, क्या वो आपकी ही आवाज़ है?
जी हाँ, वो आवाज मेरी है। और ये लगभग आठ महीने पहले भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक डेलीगेशन लेके असर क्षेत्र जो डिस्ट्रिक्ट डोडा का है वो मेरे पास आए थे, और वो सभी साथी जो डोडा डिस्ट्रिक्ट के असर के रहने वाले हैं, वहां एक एरिया है नील टॉप, वहां के हमारे कार्यकर्ता हैं नजीर साहब और उनके साथ और भी लोग थे, वो मेरे पास आए। और आपको ये जानकारी होगी कि उनके साथ असर, काश्तीगढ़ और देसा के लोग भी थे। और असर, काश्तीगढ़ और देसा ये क्षेत्र इनका डिस्ट्रिक्ट डोडा है, लेकिन इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी रामबन थी। तो जब डीलिमिटेशन कमीशन ने एक ऑर्डर निकाला कि इस बार डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस नहीं किया जाएगा, जितनी भी असेंबली सेगमेंट्स बनेंगी वो within the administrative district unit के अंदर बनेंगी। तो उस वक्त बहुत सारे लोग मेरे पास आए कि भाई हमारे डिस्ट्रिक्ट को अक्रॉस करके दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जगह डाली है। आपको याद होगा ये जम्मू डिस्ट्रिक्ट का एरिया, ये सैनिक कॉलोनी से आगे चला जाओ जो ग्रेटर कैलाश का एरिया था कुछ, वो सांबा के अंदर डाला हुआ था। तो डिस्ट्रिक्ट यूनिट जम्मू, असेंबली सांबा। इसी प्रकार घगवाल, राजपुरा, वो सांबे का हिस्सा है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूंसी हीरानगर जो कठुआ डिस्ट्रिक्ट के अंदर आती है। तो मेरे पास छह आठ महीने पहले हमारे ही कुछ कार्यकर्ता आए जो असर, काश्तीगढ़ और देसा के थे। इसमें असर का एक एरिया है नील टॉप, वहां के एक कार्यकर्ता थे, तो वो उस डेलीगेशन को लीड कर रहे थे। तो उन्होंने हमें यह कहा कि बताओ हमारा खैर ख्वाह रखने वाला कौन होगा, हमारा बली बारस अब कौन होगा, क्योंकि पहले तो हमारे एमएलए रामबन के थे, तो अब हमारा क्या होगा।
तो मैंने उनको कहा कि आपका डिस्ट्रिक्ट डोडा है, आप, आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी भी डोडा होगी। तो वहां शक्तिराज परिहार जी भी बैठे थे, तो मैंने शक्ति जी को बोला कि शक्ति जी, ये भी आपके लोग हैं उस क्षेत्र के, अब असर, काश्तीगढ़ और देसा एरिया रामबन विधानसभा में नहीं, डोडा में आएगा, तो इनका ख्याल भी आप रखो भाई। और वो ऑडियो किसी ने रिकॉर्ड किया होगा तो मेरे कुछ मीडिया के दोस्तों को मिला होगा, तो उन्होंने सोचा होगा कि शायद ये दो चार रोज में कहीं कोई इस प्रकार की वार्ता हुई है। ये आठ महीने पहले, और उस वक्त के वो जो मुझे वो मालूम भी है, वो हमारे कार्यकर्ता, और ये तो काट छाट के इसमें एक मेरे ख्याल में 20, 22, 25 सेकंड का क्लिप चलाया गया है, ये कम से कम सात आठ मिनट का ऑडियो है। वो अगर पूरा ऑडियो मेरे साथी चलाएंगे, पूरा ऑडियो मैं उनको कहूंगा, जब वो पूरा ऑडियो चलाएंगे तो उनको सबको क्लियर हो जाएगा। एक उस ऑडियो को मैंने सुना और मुझे बड़ी हंसी आई। उस ऑडियो में एक और बीच में जोड़ी गई कि मैं किसी से बात कर रहा हूं देवेंद्र सिंह राणा साहब के बारे में।
बिल्कुल, उनका जिक्र भी हुआ है।
अब ये अलग से एक ऑडियो है, वो विषय था असर रामबन कॉन्स्टिट्यूंसी से कटके डोडा में जा रहा है, क्योंकि डिलिमिटेशन कमीशन ने ये नोटिस निकाला था, एक ऑर्डर निकाला था कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट को क्रॉस नहीं किया जाएगा। उसको लेकर लोग चिंता में थे, कुछ लोग चाहते थे असर अलग से कॉन्स्टिट्यूंसी बने। अब चूंकि असर का एरिया जो है वो ब्लॉक या हमारा मंडल है वहां, वो अब उसमें पॉपुलेशन है, एरिया है, वो वो सारी चीजें हैं, तो उसके हिसाब से शायद एरिया कम पड़ता होगा। तो मैंने उनको कहा कि अलग से असर कॉन्स्टिट्यूंसी बनाना मुश्किल होगा क्योंकि एरिया और पॉपुलेशन इसमें और भी चाहिए, लेकिन आप डोडा के हिस्सा हो, डोडा डिस्ट्रिक्ट के, और डोडा के शक्ति जी थे। तो जब ये मैंने उनको कही तो वो कार्यकर्ता खुश हो गए और उसके बाद उस एरिया में शक्ति राज जी ने काम भी किया। आज वो एरिया जो है वो डोडा डिस्ट्रिक्ट का ही हिस्सा आया है। दूसरा क्लिप जो उस ऑडियो में जोड़ा गया, मैं कोई एक व्यक्ति जिसमें देवेंद्र सिंह राणा साहब के बारे में कोट किया कोट किया गया, वो अलग से एक वीडियो है और वो भी लगभग छह आठ महीने पुराना वीडियो है। अभी राणा साहब भारतीय जनता पार्टी में शामिल नहीं हुए थे, तो किसी ने मेरे को फोन किया और फोन करके कोई मेरे को बोलता है कि क्या मैं देवेंद्र सिंह राणा साहब से बात कर सकता हूं? तो मैंने उनको बोला मैं देवेंद्र सिंह राणा नहीं, मैं Ravinder Raina बोल रहा हूं।
तो जनाब आप, उनका ये नंबर है, आप उनसे बात करें। अक्सर मेरे घर में बहुत सारे लोग ऐसे आते थे, नगरोटा से दविंदर सिंह राणा साहब एमएलए थे, तो मेरे दरवाजे पर आके दरवाजा खटखटाते थे कि दविंदर सिंह राणा साहब से मिलना है। एक बार एक हमारी एक माँ और उनकी एक साथ बेटी और एक परिवार के लोग आ गए, तो भाई हम दविंदर राणा साहब से मिलने आ रहे हैं, तो मेरे घर में आ गए, तो मिठाई का डब्बा लेके आ गए, तो बोला मेरी बेटी की शादी है राणा साहब, तो आपने आना है। तो मैंने कहा ये तो मैं जानता नहीं हूं, तो मुझे लगा कि ये गलत रास्ते पर आए। तो मैंने कहा, वो मेरे को पूछे आप थोड़ी ना हो दविंदर सिंह राणा, तो ये कार्ड आपको देने आए हैं। तो मैंने वहीं से दविंदर सिंह राणा साहब को फोन किया, जनाब ये कार्ड आपका है, और मैंने अपनी गाड़ी में उनको बिठाया, तो उनके बोला कि ड्राइवर को कि उनके घर छोड़ के आओ।
अब ये
और बहुत सारे कश्मीर से लोग दविंदर सिंह राणा साहब को फोन करते थे, हाँ रैना साहब आप कैसे हो, तो ये किसी का कंफ्यूजन होगा और वो वो भी छोड़ा गया।
और रैना और रैना कौन?
फिर कहीं बीएसएफ और सीआईएसएफ के बच्चों की बात चलती है, तो मैं किसी को बोल रहा हूं भाई इन बच्चों का भी ख्याल रखो, तो ये 20 सेकंड में वो गुंजल डालने की कोशिश की गई है, लेकिन चलो।
तो इस पर कोई आ, मामला दर्ज कराएंगे? क्योंकि अगर आपके आप कह रहे हैं कि पुरानी वीडियो और अभी के समय में इसको लिंक करके चलाया और आपकी छवि को इस तरह से धूमिल करने का इसमें कुछ ना कुछ, अगर राजनीतिक पार्टियों की तरफ के उनकी किसी की शरारत है तो कुछ साइबर सेल में कुछ इस तरह का।
देखिए मैं आपको बताता हूं, अगर आप इस वीडियो को फोरेंसिक लैब में चेक कराएंगे तो इसका सारा सच सामने आ जाएगा।
ऑडियो।
ऑडियो, सॉरी, ऑडियो है।
जी।
आपने सबसे पहले सवाल पूछा आवाज आपकी है, तो मैंने कहा हाँ आवाज मेरी है, मैंने सुना है वो है, लेकिन ये तीन अलग अलग कन्वर्सेशन हैं।
ठीक है, वो तो आपने मान लिया, तो एक बनाकर पूरी चला दी।
एक में, एक कन्वर्सेशन में असर के लोगों से मैं बात कर रहा हूं कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपकी अब विधानसभा जो भी होगी डोडा डिस्ट्रिक्ट में ही होगी और आपका हम ख्याल रखेंगे। और वो बीजेपी के कार्यकर्ता आए थे हमारे असर के नील टाप से। दूसरी कन्वर्सेशन में कहीं दविंदर सिंह राणा के नाम से मेरे को किसी ने फोन किया, तो मैंने उनको बोला मैं दविंदर सिंह राणा नहीं बोल रहा हूं, मैं Ravinder Raina बोल रहा हूं। तो राणा साहब को किसी ने फोन किया होगा। और तीसरा इशू, कहीं सीआईएसएफ बीएसएफ के बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो मैं इनको कहता हूं भाई इन बच्चों की भी सुनी जानी चाहिए। तो उसको क्लब किया।
तो इस तरह से वो पूरी एडिट की गई है। तो रैना साहब, अभी क्योंकि इसको इस समय पूरा डिजाइन कह सकते हैं इस तरह से बनाई गई है कि पूरी डिलिमिटेशन प्रोसेस से पूरी लिंक हो रही है, और जिस तरह से लगातार ऑपोजिशन पार्टियां ये ब्लेम लगा रही हैं बीजेपी के से कि डिलिमिटेशन का जितना भी ड्राफ्ट है ये यहीं से पारित हुआ है।
देखिए ब्लेम लगाना आसान है, नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस, पीडीपी, इनका काम है कि जब भी कोई अच्छा काम होता है तो प्रोपेगेंडा खड़ा करना।
हर अच्छे काम के सामने साइन ऑफ इंटरोगेशन लगाना। बीजेपी ने अगर डिलिमिटेशन कमीशन ऑफिस में या घर में बैठ के बनाया होता तो क्या हम सुचेतगढ़ की असेंबली सीट को आरएसपुरा में मर्ज होने देते कभी? वो जब से बनी है वो भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है। वहां के एमएलए, वहां के पंची, सरपंचीस, बीडीसी, एमएलए के इलेक्शन, एमपी के इलेक्शन में हमेशा लैंडस्लाइड विक्ट्री आरएसपुरा के सुचेतगढ़ से बीजेपी को होती है।
लेकिन लोग इसमें ये कह रहे हैं ना कि डीडीसी की सीट इस बार बीजेपी की सुचेतगढ़ की नहीं निकली, इस वजह से उन्होंने इसको
वो भी मामला कोर्ट में है, वो भी कोर्ट में है। पांच वोटों से या सात वोटों का अंतर है, तो वो हाई कोर्ट में मामला है और हाई कोर्ट की डायरेक्शन भी आई थी कि उसका कुछ रिकाउंटिंग का मामला, वो बीजेपी का गढ़ है, एरिया गढ़, स्ट्रांग बेस्टन है, वो कभी हम अपने से अलग थोड़ी जाने देते।
बिल्कुल।
या फिर परगवाल का एरिया है, हमेशा छंब के साथ था, जब छंब रिजर्व सीट थी एससी, आज छंब ओपन हुआ है तो अखनूर रिजर्व हुआ है, तो परगवाल को वापिस अखनूर के साथ लगा के रिजर्व करना पड़ा। या पुंछ के अंदर तीनों की तीनों सीटें एसटी की रिजर्व हो गई हैं, तो बीजेपी तो पहाड़ियों की, पहाड़ी कबीले के लोगों को हक दिलाने के लिए जदोजहद कर रही है, तो हम तो एक सीट भी वहां अगर हम करते तो कम से कम वो सीट एक तो ओपन रखते।
रैना साहब, मैं पर्टिकुलर इसी ऑडियो की बात करूं क्योंकि आज के समय में हम कोई भी प्रदर्शन सड़कों सड़कों पर देखते हैं, चाहे वो बॉर्डर बटालियन एस्पिरेंट्स का हो, बीएसएफ सीएसएफ की बात हो या फिर कोई भी अनएम्प्लॉयड यूथ की बात हो, सीधा क्योंकि केंद्र शासित, केंद्र के अधीन है जम्मू कश्मीर, तो सीधा बीजेपी को ही टारगेट करते हैं। हर कोई ये कहता है कि बीजेपी की मंशा नहीं है कि यहाँ पर युवाओं को नौकरी मिले। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इस तरह की ऑडियोज आने वाले समय में या फिर वीडियोज, क्योंकि चुनाव के समय या फिर इस तरह के प्रोसेस में देखा जाता है कि वो निकल के आती है,
देखिए देखिए देखिए, अगर कोई वीडियो को एडिट करेगा, ऑल्टर करेगा, तो ये पकड़ा जाता है, वो सामने स्पष्ट आ जाता है कि ये कट्स उसमें होते हैं, फिर फोरेंसिक लैब्स होती हैं, और फिर जैसे आपने खुद कहा कि मामला साइबर क्राइम में जा सकता है, मामला कोर्ट में जा सकता है, मामले में मामले में हाँ, अब कभी कभी इस किस्म का अगर कहीं कुछ साथी इसमें अगर उनको आनंद आता है तो उनकी खुशी में मेरी खुशी है।
पता चल जाता ऑडियो में नहीं वो तो लेके आप ही जाएंगे ना अगर आप चाहेंगे।
कोई
आपको मतलब नहीं ज़्यादा चिंता नहीं है आपको इस चीज़ की है। क्या Ravinder Raina साहब ने तो इसको स्पष्ट कर दिया कि जी हाँ, ये आवाज़ मेरी ही है जो पूरी ये ऑडियो वायरल हो रही है, और ऑडियो जो है वो आठ महीने पुरानी है, और जो ये पूरी एक ऑडियो फाइल तैयार की गई है ये अलग अलग पोर्शंस में है। एक वीडियो ऑडियो जो है वो जब वो शक्तिराज परिहार से बात कर रहे हैं उस समय की है, आठ महीने पहले की। एक बार जो रॉन्ग कॉल आती है वो दविंदर राणा साहब को कर रहे होते हैं और बीच में वो इनको लग जाती है, वो ये स्पष्टीकरण भी करते हैं और बीएसएफ सीएसएफ का एक बीच में वाक्य जोड़ा हुआ है। तो एक जॉइंट क्लिप, हालांकि जहां जहां भी चल रही है तो बड़े सारे चैनल्स ने ये भी चलाया कि हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा इस पर जो है वो प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं और लोग इस पर बात भी कर रहे हैं कि जी हाँ, भाजपा ही, क्योंकि डिलिमिटेशन प्रोसेस में वो साफ, क्योंकि बड़ी मंचों से कहा है बड़े बड़े नेताओं ने कि डिलिमिटेशन के बाद ही जम्मू कश्मीर में चुनाव होगा, तो कहीं ना कहीं लोग इसको कनेक्ट कर देते हैं कि अपने बेनिफिट के लिए बीजेपी ये सब करवा रही है। और इस पर रविंद्र रैना जी ने स्पष्टीकरण भी दे दिया कि अभी के समय से इस ऑडियो का कोई लिंक नहीं है, ये पुराने वक्त की है और जिस किसी ने भी बनाई है तो अभी शायद अभी आप जाना नहीं चाहेंगे साइबर क्राइम में, और उस तरह से इनकी लग भी ना रहे, हाव भाव नहीं लग रहे कि ये कुछ मामला दर्ज करवाएंगे। खैर, बात हमने रविंद्र रैना जी की साफ कर दी, आप लोगों तक पहुंचा दी, और जो लोग इस वीडियो पर, इस ऑडियो पर माफ़ कीजिए, जो प्रतिक्रिया दे रहे हैं तो उस पर उनका काफ़ी ज़्यादा जो है बात उनको उनको समझ आ गई होगी कि ये पुरानी ऑडियो है और इन पे इस पे इन्होंने अपनी बात सामने रख भी दी है। वीडियो जर्नलिस्ट पवन शर्मा के साथ ख्वाहिश पटियाल, STATE TIMES, जम्मू।